हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त भरत और WsCube Tech के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। Adobe Photoshop की सीरीज के अंदर ये हमारा सेकंड वीडियो होने जा रहा है, जिसमें हम आज बात करेंगे पूरे इसके Practical Introduction के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने Adobe Photoshop का इंट्रोडक्शन लिया था, जिसमें कुछ पॉइंट्स थे, कुछ की पॉइंट्स थे जो हमने एक्सप्लेन किए थे। लेकिन इस वीडियो में पूरा इंट्रोडक्शन पार्ट है, तो सारा का सारा डिटेल में हम देखेंगे और ये जानेंगे कि आगे जाके हम किन किन बेसिक कॉन्सेप्ट पे हम बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस पूरी सीरीज में कई छोटे-छोटे एलिमेंट्स आएंगे जो इस वीडियो में कवर होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये अभी हमारे पास Adobe Photoshop CC 2020 installed है, जो कि अब हम उसके ऊपर ये जो स्क्रीन आप देख रही है इसकी वेलकम स्क्रीन है। फाइन, ठीक है। अब इस पूरी सीरीज के अंदर हम क्या करने वाले हैं, जितना ज़्यादा हो सके शॉर्टकट्स पे ध्यान देने वाले हैं। शॉर्टकट्स पे क्यों? क्योंकि अभी हमें क्या होना है कि हमें सिर्फ काम नहीं करना होता है, हमें थोड़ा स्पीडली भी काम करना पड़ता है और भी कई सारी चीज़ें आती है। तो जितना आपका कीबोर्ड पे हाथ बैठा हुआ रहेगा, जितने आपको शॉर्टकट्स अच्छे से पता होंगे, उतना बेस्ट रहता है आपका वर्किंग में। ठीक है, तो हम उन शॉर्टकट्स को भी साथ में लेते चलेंगे, साथ में ये भी देखेंगे कि अदर तरीके से वो चीज़ें कैसे यूज़ करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, ये अभी तो मेरी मेरे पास वेलकम स्क्रीन खुली हुई है, जब भी मैं photoshop 2020 ओपन करता हूँ तब फाइन। तो अब मुझे इसके अंदर कोई नई पीएसडी, ध्यान रखिएगा photoshop की जो भी आप फाइल बनाएंगे वो डॉट पीएसडी नाम से सेव होगी। पीएसडी यानी कि photoshop डिज़ाइन उससे होगी, और उस फाइल को भी हम क्या कहेंगे, पीएसडी फाइल कहेंगे। ठीक है, तो अगर कोई भी पीएसडी मुझे क्रिएट करनी है, यानी नई क्रिएट करनी है, तो जैसे यहाँ पे आप बटन देख रहे हैं क्रिएट न्यू का, उस पर आप क्लिक करेंगे, या फिर आप फाइल में जाके न्यू पे बटन पे क्लिक करेंगे। अब इसके साथ आप देखेंगे इसके आगे ये देखिए शॉर्टकट्स लिखे हुए सारे, का-, काफ़ी सारी चीज़ें हैं, हर एक में आपको शॉर्टकट्स मिलेंगे। तो कई बार अगर आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि शॉर्टकट्स क्या है, मुझे याद नहीं है, तो आप यहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो फाइल में जाके न्यू पे भी जा सकते हैं, क्रिएट न्यू भी कर सकते हैं, और अगर नई फाइल करनी है तो कंट्रोल एन प्रेस करेंगे। तो ये मेरे सामने कंट्रोल एन मैंने जो प्रेस की, उससे एक और लेआउट मेरे सामने ओपन हो गया, जिसमें मैं क्या कर सकता हूँ, इस पीएसडी की विड्थ, हाइट एंड ऑल सब डिस्कस कर सकता हूँ। ठीक है, अब जो Adobe Photoshop CC के पहले के वर्जन थे, जैसे सी एक्स सिक्स था या और भी पहले के थे, उनमें इस तरह का लेआउट नहीं आता था। जो अभी वाला लेआउट है वो काफ़ी एडवांस है, जो पहले के कंपैरिजन में करें तो काफ़ी एडवांस है, काफ़ी अच्छा है, और भी छोटी-मोटी चीज़ें इसमें इतनी अच्छी है या इस तरीके से सिस्टमेटिक की गई है, तो obviously upgrade version better than older version, तो वो चीज़ यहाँ पे आ गई है। तो अगर आप देखें ये जो लेआउट है, इसमें ऑब्वियसली हमें क्या करना पड़ता है, इस पीएसडी का पहले हम क्या करेंगे, नाम देंगे। For example Adobe Photoshop Introduction, ठीक है। तो ये Adobe Photoshop Introduction मैंने इस पीएसडी का नाम दे दिया। अब मुझे इस पीएसडी की विड्थ देनी पड़ती है, तो विड्थ आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कोई भी ले सकते हैं। इन द फ्यूचर जैसे वेबसाइट की डिज़ाइन हम बनाएंगे, हम एंड्रॉयड आईफोन एप्लीकेशन की डिज़ाइन बनाएंगे, हम बैनर्स बनाएंगे, तो उस केस में क्या स्टैंडर्ड साइज होती है वो भी हम बात करेंगे और कुछ हद तक इधर भी आइडिया लेंगे, तो वो सारा हम डिस्कशन करेंगे। और तो कुल मिला के क्या है कि आपकी पीएचडी की कितनी विड्थ होनी चाहिए वो यहाँ पे मार्क करनी पड़ती है। तो अभी मैं क्या कर देता हूँ, 500 इसको मेंशन कर देता हूँ और इसके आगे मेरे पास है pixel, inches, centimetre, millimetre, point और पिकास। तो ओवरऑल देखिए इंचेस आप जानते हैं क्या होता है। अगर आपको ये विड्थ इंचेस में देनी है तो भी आप देख सकते हैं, अगर आपको ये विड्थ सेंटीमीटर में देनी है तो भी आप दे सकते हैं, मिलीमीटर में भी दे सकते हैं, पॉइंट और पिकास में दे सकते हैं। अब ये पिक्सल क्या चीज़ है, वैसे जो इस इंडस्ट्री में एंटर हो रहे हैं या ऑलरेडी इस इंडस्ट्री में है, यानी आईटी इंडस्ट्री में है जो, या फिर कंप्यूटर चलाते हैं, उनको सबको पता होता है ऐसे पिक्सल क्या होता है, लेकिन फिर भी हम इलेबोरेट कर देते हैं। आपकी जो विंडो है यानी जो आपका मॉनिटर है उसमें अगर आपने जो रेजोल्यूशन है आपके स्क्रीन का वो तेरह सौ छियासठ पिक्सल बाय सेवन सिक्स एट कर रखा है, ठीक है। तो यानी कि ये जो स्क्रीन है आपकी, मान लीजिए अभी तेरह सौ छियासठ one thousand three hundred sixty eight by seven hundred sixty eight का अगर आपने रेजोल्यूशन सेट कर रखा है, मतलब आपके लेफ्ट टू राइट ये पूरी स्क्रीन सिंगल सिंगल डॉट्स में डिवाइडेड है, यानी उन डॉट्स को कहेंगे पिक्सल, ठीक है। और वो पिक्सल होंगे करीब तेरह सौ छियासठ। कल को ये उन्नीस सौ बीस होगा, यानी कि आपकी और क्वालिटी एनहांस हो गई। तो आप जो H D, full H D, quad H D ये जो डिस्कस करते हो वो रेजोल्यूशन पे बेस्ड होता है। तो ये वो चीज़ है। तो आपकी पूरी स्क्रीन छोटे-छोटे पिक्सल में डिवाइडेड है, यानी अगर आपने 500 पिक्सल विड्थ रखी है तो आप जो पीएचडी बनाएंगे उसकी विड्थ 500 पिक्सल होगी, ठीक है। तो वो थोड़ा आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको क्या साइज लेनी है। उसके अलावा आप हाइट कोई भी दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं अभी 1000 ले रहा हूँ, उसका रीज़न भी अभी बात करेंगे कि क्योंकि मुझे ये आपको एक्सप्लेन करना है। तो अभी 500 पिक्सल विड्थ है और 1000 पिक्सल हाइट है। ज़्यादातर 99% हम क्या करते हैं पिक्सल में ही देते हैं। डिपेंड करता है कल को अगर आप प्रिंटिंग के केस या किसी और अदर केस में बनाते हैं तो आप इंचेस या सेंटीमीटर अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया पिक्सल वाली बात। अब इसके आगे मेरे पास आता है ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन में आप देखेंगे विड्थ कितनी है 500 और हाइट कितनी है 1000। तो इसमें आप देखेंगे ये पोर्ट्रेट मोड एक्टिवेट है। अभी जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए अपने आप ही इंटरचेंज हो गया। तो इन दोनों का कुछ काम नहीं है, बस ये इंटरचेंज करना है, दैट्स ऑल। तो ये आप पोर्ट्रेट मोड में चाहते हैं या फिर आप लैंडस्केप मोड में चाहते हैं तो वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, इसमें कोई ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं है। और अगर ये कल को आप 500 बाई 500 करें तो इसका कोई मतलब नहीं रहता क्योंकि दोनों की विड्थ और हाइट सेम है। फाइन।
उसके अलावा आता है आर्ट बोर्ड। देखिए आर्ट बोर्ड एक ऐसा टॉपिक है जो हम मोबाइल एप्लीकेशन में जब जाएंगे तब उसको डिटेल में देखेंगे, तो फिलहाल इसको अभी हम डिस्कस नहीं करते, बस इतना सा जानते हैं कि अगर कल को मुझे आर्ट बोर्ड स्टाइल में डेटा चाहिए या आर्ट बोर्ड स्टाइल में अपनी जो पीएचडी है वो चाहिए तो मैं यहाँ पे चेक करूँगा, नहीं चाहिए तो अनचेक करूँगा, दैट्स ऑल। तो अभी फिलहाल इतना जानते हैं क्योंकि इसको डिटेल में हमें डिस्कस करना पड़ेगा मोबाइल एप्लीकेशन की डिज़ाइन के अंदर, ठीक है। तो हम वहाँ पे इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके अलावा आता है 72 रिजोल्यूशन, ये लिखा हुआ। देखिए रिजोल्यूशन से आप समझते ही है कि क्या चीज़ होती है। देखिए पर इंच के अंदर कितने आप पिक्सल सेट करना चाहते हैं, ठीक है। तो हमने रखा 72 रेजोल्यूशन। अगर आप बात करें कोई बैनर की, अगर आप बात कर रहे हैं कोई वेबसाइट की डिज़ाइन की, अगर आप उस डिज़ाइन की बात करें जो कल को आप ऑनलाइन अपलोड करना चाहते हैं, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो इंस्टाग्राम हो, चाहे वो वेबसाइट हो, या चाहे वो आपकी एप्लीकेशन हो, मोबाइल एप्लीकेशन हो, वॉट एवर द एरिया, अगर आप उसको अपलोड कहीं करना चाहते हैं तो 72 रेजोल्यूशन इज सफिशिएंट। आपको बेमतलब का बहुत ज़्यादा रेजोल्यूशन करने की नीड नहीं है, ठीक है। अगर कल को अगर हम बात करें कि आप प्रिंटिंग एरिया में जा रहे हैं, जैसे कि आप फ्लेक्स बना रहे हैं, जैसे कि आप लोगो बना रहे हैं, आप विजिटिंग कार्ड बना रहे हैं, ठीक है, तो उस केस में ऑब्वियसली हम अपना रेजोल्यूशन मिनिमम 300 रखेंगे। 300 टू 400 आपको ये रखना पड़ेगा, जिसमें लोगो में हम पर्सनली रिकमेंड करते हैं 400 रेजोल्यूशन। बाकी विजिटिंग कार्ड हो, फ्लेक्स हो, होर्डिंग्स के डिज़ाइन हो, उसमें रेजोल्यूशन 300 होना चाहिए, क्योंकि वो प्रिंटिंग हो रही है और प्रिंट के केस में आपके जो डिज़ाइन होती है उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। उसके अलावा एक और रीज़न भी है कि photoshop क्या है, रास्टर बेस्ड सॉफ्टवेयर है, वेक्टर बेस्ड नहीं है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है बेसिकली, अगर आपको एक 25 फीट का या फिर मान लीजिए 4 फीट की विड्थ में और 4 फीट की हाइट में एक छोटा सा बोर्ड बनाना है, तो यहाँ पे भी आप उसकी साइज इंचेस में ले रहे हैं, तब यहाँ पे वो 4 फीट के अकॉर्डिंग ही हाइट और विड्थ लेनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि अगर आपने छोटी साइज की बनाई तो कल को प्रिंटिंग में वो ब्लर होगी। तो photoshop में क्या होता है, एग्जैक्टली जो साइज की प्रिंट हो रही है उसी साइज को आपको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा, अदरवाइज वो जब भी बड़ी साइज में जाएगी या उसको आप जूम करेंगे तो वो फटेगी, जिसको हम टेक्निकल टर्म में कहते हैं पिक्सलेट होगी, ठीक है। बड़ी साइज को छोटे में यूज करना कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन छोटी साइज को बड़े में यूज करने पे वो फटेगी, ब्लर होगी या फिर पिक्सलेट होगी। तो हम हमेशा ये ध्यान रखेंगे कि हमारी जो सोर्स फाइल है, यानी ये जो पीएसडी फाइल है, इसकी क्वालिटी हम एज पर अपने आउटपुट के अकॉर्डिंग मेंटेन करें। तो हमने 500 विड्थ, 500 हाइट, रेजोल्यूशन क्या रखेंगे स्टैंडर्डली 72। बाकी प्रिंटिंग के केस में हम 300 रख सकते हैं, लोगों के केस में हम 400 रख सकते हैं। तो it's totally up to us. बाकी डिटेल में और भी जब हम और बात करेंगे तब वो अलग से आ जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे मैं सेट करूंगा पिक्सल पर इंच, सेंटीमीटर भी कर सकते हैं but pixel per inch 72 is sufficient, fine.
देन आता है इसमें कलर मोड। कलर मोड आपके पास यहाँ पे ऑप्शन है bit map, grey style, grey scale, R G B, C M Y K और लैब कलर, ठीक है। सिंपल सा लॉजिक है, ग्रे स्केल आप समझ गए ब्लैक एंड व्हाइट। अगर आपकी पीएचडी में आपको ब्लैक एंड व्हाइट लुक लेना है या आप कुछ भी बना रहे हो वो ब्लैक और व्हाइट में ही आना चाहिए, जो पुराने टाइम में रहता था या फिर आजकल हम थोड़ा टेक्सचर टाइप में यूज़ करने की कोशिश करते हैं, थोड़ा इनोवेटिव करने की कोशिश करते हैं, स्केच को थोड़ा दिखाने की कोशिश करते हैं, तो आप ग्रे स्केल सेलेक्ट कर सकते हैं। बिट मैप बहुत कम यूज़ आता है। अगर आ, मैं कहूँगा कि इन सब में अगर बात करें तो आरजीबी सबसे ज़्यादा, फिर सी एम वाई के, फिर कई कबार ग्रे स्केल, बाकी बिट मैप और लैब कलर नहीं के बराबर यूज़ आता है। तो बिट मैप और लैब कलर को हम थोड़ा लेटर ऑन डिस्कस करेंगे। बाकी ग्रे स्केल में मैंने आपको बता दिया black and white, RGB colour red, green और ब्लू। हमारी आई जो है वो भी आरजीबी कलर के ऊपर बेस्ड है। हमारे सराउंडिंग जितने भी कलर्स हैं, यानी आप जो भी कलर देख रहे हैं इस वीडियो में कलर देख रहे हैं या फिर कहीं और कलर देख रहे हैं, ये सारे कलर तीन कलर के मिलके बनते हैं, रेड, ग्रीन और ब्लू, ठीक है। तो इनका कॉम्बिनेशन हम देखते हैं जनरली। तो इस पीएचडी के अंदर जो हम कलर मोड देंगे या फिर कहेंगे 80% केसेस जो आईटी कंपनी में होंगी वो आरजीबी कलर मोड ही लेंगी, क्योंकि उनको पता है कि इस कलर मोड के साथ आप अपने जो क्वालिटी है जितनी चाहिए उतना आप मेंटेन करके आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपको अपनी साइज या फिर पीएचडी की क्वालिटी बढ़ानी है या कल को आप प्रिंटिंग में दे रहे हैं, तब आप सी एम वाई के कलर मोड चूज करेंगे। सी एम वाई के यानी कि साइन, मेजेंटा, येलो और नाइट। नाइट यहाँ पे ब्लैक को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये सी एम वाई के कलर मोड जो होते हैं, जब आप पीएचडी बना रहे हैं प्रिंटिंग के लिए, यानी कि आपने एक ब्रोशर के लिए बनाई, आपने होर्डिंग्स के लिए बनाई, आपने विजिटिंग कार्ड के लिए जब डिज़ाइन बनाई, तब आप ये कलर मोड चूज करेंगे। इवन अगर आपने नोटिस किया होगा आपके घर में जो न्यूज़पेपर आता है उस न्यूज़पेपर के कॉर्नर में चार डॉट बने होते हैं कलर्स के, जो येलो, साइन, मेजेंटा और ब्लैक कलर को शो करते हैं, वो इस सी एम वाई के कलर मोड को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। यानी कि प्रिंटिंग के केस में आप जब भी बना रहे हैं तब आपको सी एम वाई के कलर मोड ही चूज करना है। बाकी लैब कलर और बिट मैप की हम बाद में बात करेंगे। तो ओवरऑल हम अभी आरजीबी ले रहे हैं, जो 90% केस में या 80% केस में हम उसी को ही कंटिन्यू करेंगे इस पूरी सीरीज के अंदर। बाकी हम जब विजिटिंग कार्ड बनाएंगे, हम जब ब्रोशर बनाएंगे, यानी जो भी प्रिंटिंग से रिलेटेड हम बनाएंगे, उसमें हम सी एम वाई के मोड लेंगे, जिससे हमारे सोर्स कोड की जो फाइल है यानी पी एच डी फाइल की जो क्वालिटी है वो अच्छी होगी और प्रिंटिंग के केस में वो और अच्छे से निखर के आएगी। अदरवाइज वही पिक्सलेट होने के चांसेस रहते हैं, ठीक है।
फिर आता है एट बिट, सिक्सटीन बिट और थर्टी टू बिट। देखिए ये पूरा क्वालिटी को रिप्रेजेंट करता है। एट बिट इज सफिशिएंट। जब भी आप ऑनलाइन अपलोडेशन की बात करते हैं आपको सिक्सटीन बिट या थर्टी टू बिट में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर इन केस आप फ्यूचर में क्वालिटी की बात आती है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये ओवरऑल हो गया। देन बैकग्राउंड में वाइट, ब्लैक, ये जो जनरल स्टैंडर्ड है पिछले वाले में इतने नहीं आते थे, लेकिन यहाँ पे कुछ अच्छे से इनोवेटिव आ गए। तो अभी फिलहाल हम वाइट बैकग्राउंड के साथ जाएंगे, बाकी आपको ब्लैक और ये बैकग्राउंड कलर, ट्रांसपेरेंट, कस्टम, ये लेटर ऑन बात करेंगे, क्योंकि अभी बताऊंगा तो थोड़ा सा कंफ्यूजन बढ़ सकता है, ठीक है। तो अभी हम वाइट बैकग्राउंड के साथ बढ़ेंगे। उसके अलावा एडवांस सेटिंग भी थोड़ा लेटर ऑन डिस्कस करेंगे। बाकी ये जो हिस्सा है हमने वो आप भी डिस्कस किया, ठीक है। तो ये बात होगी। अब हम क्या कर रहे हैं, क्रिएट कर रहे हैं। तो अब हमने क्रिएट किया तो हमने देखा कि अभी आपके पास यहाँ पे एक अच्छा खासा लेआउट आ गया, जिसमें आप देखेंगे टॉप में मेन्यूज है, यहाँ पे सब मेन्यूज कह दीजिए और ये कह दीजिए टूल, ठीक है। ये पूरे के पूरी सीरीज के अंदर हमारे पास जो Adobe Photoshop के टूल्स होंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। हम क्या करेंगे, हम ऐसा नहीं बार बार सिर्फ टूल टूल बताते रहेंगे। हमारी इस पूरी सीरीज के अंदर हम सबसे ज़्यादा क्या ध्यान रखेंगे, हमने कुछ एक टूल लिया उसका पूरा डिटेल में डिस्क्राइब किया, देन सेकंड टूल लिया उसका डिटेल में डिस्क्राइब किया, देन थर्ड टूल लिया उसका डिटेल में डिस्क्राइब किया, यानी हर एक टूल का सेपरेट वीडियो बनाएंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, देन चार पांच टूल होके उनका एक कंबाइंड Practical भी बनाएंगे, यानी हर एक टूल का सेपरेट वीडियो प्लस उससे रिलेटेड टास्क होगा उसके अंदर। देन चार पांच जो वीडियो बनाएंगे उन चार पांच का कंबाइंड एक अलग से असाइनमेंट होगा। तो इससे क्या होगा कि आपके टूल से रिलेटेड भी अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी और उससे रिलेटेड जब असाइनमेंट होगा तो उससे रिलेटेड आपको और डिटेल में पता चलेगा कि कैसे और यूज करते हैं। तो ये पूरी सीरीज में हम इस तरीके से बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपके पास अलग अलग टूल्स है जिनका हम separate video in the future बात करेंगे। मूव टूल है तो मूवमेंट के लिए काम आएगा, और टेक्स्ट टूल है तो ऑब्वियसली टेक्स्ट टाइप करने के काम आएगा, शेप टूल है तो ऑब्वियसली हम उसको शेप बनाएंगे, जैसे रेक्टेंगल, पॉलीगन, स्क्वायर, सर्कल, ऐसे अलग अलग तरह के हम शेप बनाएंगे। काफ़ी सारी चीज़ें आएंगी, तो इंटरेस्टिंग सीरीज होने वाली है। तो ये सारा हम क्या लेंगे, एक एक करके सारे इंडिविजुअल वीडियोस लेंगे। तो ये हमारे टूल्स हैं। अगर आपका Adobe Photoshop सीसी के पहले के वर्जन थे तो वहाँ पे क्या होता था कि जब आप टूल पे क्लिक करते थे या आप शॉर्टकट से उनको एक्टिव करते थे तो ये जो साइड में देखिए अभी मैं माउस जहाँ जहाँ ले जा रहा हूँ तो आपको साथ में कुछ एक अलग से लेआउट दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये रिप्रेजेंट करता है कि इस टूल का क्या काम है, इस टूल का क्या काम है। तो वैसे तो हम डिस्क्राइब करेंगे, लेकिन बाई चांस अगर आपको कुछ देखना हो तो आप यहाँ से भी एक हल्का सा आइडिया ले सकते हैं कि इस पर्टिकुलर टूल का क्या रोल है, लेकिन ये पहले वाले वर्जन्स में नहीं था। तो ये हमारे क्या हो गए, सारे टूल्स हो गए।
उसके अलावा ये मेन मेन्यू, ये आपके उसके रिलेटेड हर एक टूल के रिलेटेड हर एक बार ये मेन्यू चेंज होंगी। ये जो सब मेन्यू है ना, ये सारे चेंज होंगे। सब मेन्यूज आप अपन इसकी भी बारे में डिटेल में बात करेंगे। राइट हैंड साइड में कई सारे आपके एक्टिविटीज़ है जो हम और डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। तो ये डिटेल में हम बात करेंगे अभी इसी वीडियो में थोड़ा बहुत। और इस पूरे एरिया, यानी कि ये जो पूरा एरिया है, इसको आप कहेंगे वर्क स्पेस। photoshop के अंदर आपने जो पूरा ये एनवायरनमेंट आप देख रहे हैं, इसको कहते हैं वर्क स्पेस। अभी इंस्टॉल होते ही जो बाय डिफॉल्ट वर्क स्पेस आता है वो ये वाला ही होता है। तो आप इसके अपने अकॉर्डिंग कल को कुछ भी चेंज करना चाहे कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे ये लेआउट्स नहीं चाहिए, तो मैंने राइट क्लिक इस पे जो ये आपको दिख रहा है तीन बार दिख रही है, इस पे लेफ्ट क्लिक किया और क्लोज टैब ग्रुप नहीं चाहिए हटा दी। देन सेम आपको अगर ये नहीं चाहिए तो आपने इस पे भी क्लिक किया और आपने क्लोज टैब ग्रुप कर दिया और हटा दिया। यानी जो चीज़ आपको नहीं चाहिए आप हटा सकते हैं। कल को आपको एड ऑन करनी है तो आप विंडो में जाके वो एड ऑन भी कर सकते हैं, जिसके बारे में हम फ्यूचर में बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे और भी डिटेल में हम बात करेंगे इन द फ्यूचर, फिलहाल उसकी बात नहीं करेंगे। बाई चांस अगर ड्यू टू एनी रीज़न अगर आपका जो वर्क स्पेस है थोड़ा बिगड़ गया या आपको जैसे आपने ये पोजीशन वगैरह थोड़े गड़बड़ कर दी, आपको नहीं समझ में आ रहा, तो फिर आप क्या कर सकते हैं, विंडो में जा सकते हैं, वर्क स्पेस में जा सकते हैं, असेंशियल डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ है इस पर दोबारा क्लिक कर देंगे तो आपका ये पूरा पूरा सेट हो जाएगा। नहीं सॉरी, इसमें अलग अलग तरह के वर्क स्पेस आ रहे हैं जिसमें आपको जैसी रिक्वायरमेंट है फोटोग्राफी से रिलेटेड, पेंटिंग से रिलेटेड, वो आप सेट कर सकते हैं। लेकिन आपको अगर नहीं समझ में आ रहा तो आप रीसेट कर सकते हैं। बाकी जनरली आपको 80% केसेस में असेंशियल जो डिफ़ॉल्ट होगा वही रिक्वायरमेंट पड़ेगी। बाकी थ्री डी वगैरह ये जब आप उससे रिलेटेड काम करेंगे तब जरूरत पड़ेगी। तो मैं अगर यहाँ पे रीसेट कर देता हूँ तो देखिए दोबारा से मेरे पास ये सारी चीज़ें आ गई। तो ओवरऑल ये मेरा वर्क स्पेस है, मैं अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। लेकिन अगर मुझे कस्टमाइज़ करने के बाद नहीं समझ में आया तो मैं विंडो में जाके वर्क स्पेस में जाके इसको रीसेट भी कर सकता हूँ और बाय डिफ़ॉल्ट असेंशियल डिफ़ॉल्ट ये सेट रहेगा, ठीक है। आई थिंक इसमें कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। फाइन, तो ये सारी चीज़ हो गई, मेरे पास टूल हो गए, वर्क स्पेस हो गए, बराबर थिंक हो गए। अब ये जो हमने यहाँ पे ये जो व्हाइट कलर के देख रहे हैं ये हमारी पीएचडी है, जिसकी साइज क्या है 500 बाय 500। तो ये जो 500 बाय 1000 है, हम इसको एक बार दोबारा चेक कर लेते हैं। यस, 500 बाय 500 हमने ली थी। कैसे चेक करना है, किस तरीके से चेक करना है, वो ज़रूर हम बात करेंगे, उसके लिए आप कंफ्यूज मत होइएगा। लेकिन 500 बाय 500 हमने पीएचडी ली थी। अब ये जो 500 बाय 500 है, इसको हम photoshop की लैंग्वेज में कहेंगे कैनवास साइज। क्या कहेंगे? कैनवास साइज। अगर ये कल को कैनवास साइज मुझे चेंज करनी है तो मैं प्रेस करूंगा कंट्रोल ऑल्ट और सी, ठीक है। तो आपके सामने एक अगेन एक लेआउट खुल गया या फिर अगेन एक का एक पॉपअप बॉक्स खुल गया जहाँ पे इसकी विड्थ लिखी हुई है, इसकी हाइट लिखी हुई है, आप इसको चेंज कर सकते हैं। बट इससे रिलेटेड भी हम वीडियो की और बात करेंगे लेटर ऑन डिटेल में। ये सिर्फ इंट्रोडक्शन वीडियो है, क्योंकि अगर हर चीज़ को हमने डिटेल में एक्सप्लेन किया तो ऑब्वियस सी बात है कि ये वीडियो बन जाएगा दो तीन घंटे का। तो इतना बड़ा वीडियो बनाने के बजाय बेटर है हम टास्क टू टास्क इसको इलोबरेट करते रहें। तो ये हमारी कैनवास साइज का हो गया, क्योंकि हम यहाँ पे जो डिस्क्राइब कर रहे हैं वो लेटर ऑन ऑब्वियसली काम आएगा, तो उस समय आपको ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन भी नहीं होगी और उसको डिटेल में हम और अच्छे से डिस्क्राइब करेंगे, क्योंकि कैनवास साइज में एंकर पॉइंट भी है, विड्थ भी, हाइट भी है, काफ़ी सारी चीज़ें है। तो ऑब्वियसली दो तीन घंटे का वीडियो बनाने के बजाय इंट्रोडक्शन पार्ट कवर करना ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। वैसे भी हम इंडिविजुअल सब ले रहे हैं। तो कैनवास साइज की हमने बात कर ली, हमने कंट्रोल एन करके जो पैटर्न्स आते हैं, जो भी चीज़ें आती है वो हमने बात कर ली, हमने वर्क स्पेस की भी बात कर ली और ऑब्वियसली हमने टूल्स की भी बात कर ली, ठीक है। अब मेन पॉइंट आता है कि इस पूरी सीरीज में हमारे केस में हम क्या-क्या ज़्यादातर यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम यूज़ करेंगे टूल्स, फाइन, फिर बात करेंगे लेयर्स एंड ग्रुप्स की, एंड ऑब्वियसली आपका वर्क स्पेस तो है ही है। तो वर्क स्पेस हमने अभी बता दी कि पूरा वर्क स्पेस है आपका, उसकी बात हो गई। टूल्स हमने बता दिया ये क्या चीज़ है। अब लेयर्स और ग्रुप क्या है वो बात करते हैं। देखिए उसके लिए हम कुछ एग्जाम्पल लेंगे, ठीक है। जैसे मैंने कुछ ये शेप बना दी, फाइन। अब आप कंफ्यूज मत होइएगा शेप कैसे बनाते क्या बनाते, क्योंकि इसके जस्ट बाद जो हमारा वीडियो होगा वो शेप टूल के रिलेटेड ही होगा, तो बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना। अभी सिर्फ इंट्रोडक्शन ले रहे हैं ताकि आपको आइडिया लगे क्या क्या चीज़ है, ठीक है। तो हमने आपने ये देखा कि हमने क्या किया, ये चार शेप्स बना दिए, वन टू थ्री एंड फोर। अब अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ऑब्वियसली कल को आप स्क्वायर इक्लिप्स ले सकते हैं, सर्कल ले सकते हैं, या फिर आप कोई कार्टून टाइप बैनर बना सकते हैं, आप पीछे ग्रास डाल सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग माउंटेन्स इसमें यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो भी आपको जरूरत पड़ती है आप अपनी पीएचडी में लगा सकते हैं। तो हम ये मान के चलते कि हमें अभी हमारी पीएचडी में क्या चाहिए, ये चार ब्लॉक ही चाहिए, दैट्स ऑल। तो ये जो चार ब्लॉक है ये इंडिविजुअली लेयर्स कहलाते हैं टेक्निकल टर्म में photoshop की लैंग्वेज में, ठीक है। यानी कि ये एक रेक्टेंगल अपने आप में एक लेयर है, ये एक रेक्टेंगल अपने आप में एक लेयर है, ये रेक्टेंगल अपने आप में एक लेयर है, और ये एक रेक्टेंगल अपने आप में एक लेयर है। उसके अलावा ये जो पीछे व्हाइट बैकग्राउंड दिख रहा है ये भी अपने आप में एक इंडिविजुअल लेयर है। कहने का मतलब ये है कि photoshop के अंदर आप जितना इंडिविजुअली डिवाइड करते हो एलिमेंट्स को, तो जो लास्ट एलिमेंट बचता है, यानी कि ये इंडिविजुअल जितने ये एलिमेंट बचते हैं ये सारे क्या कहलाते हैं, लेयर्स। यानी photoshop की लैंग्वेज में हर इंडिविजुअल आइडेंटिटी को या हर इंडिविजुअल एलिमेंट को हम लेयर्स के नाम से जानते हैं। ये सेम इसी तरीके का है कि आपके वेब कंप्यूटर के अंदर नंबर ऑफ फाइल्स पड़ी होती है, चाहे वो डॉक्यूमेंट हो या कुछ भी हो, तो वो इंडिविजुअल एंटिटी है, तो वो लेयर्स हो गई, ठीक है। तो photoshop में जो भी इंडिविजुअल एंटिटी होगी, इंडिविजुअल एलिमेंट होगा, वो क्या होगा, लेयर्स के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। अब ये जो सारी लेयर्स है वो आपको यहाँ पे राइट हैंड साइड में दिख जाएगी। बाय डिफॉल्ट अगर आपको ये लेयर्स ना दिख रही हो, जैसे इस तरीके का पैटर्न या ये लेयर्स हो ही ना, तो आपके पास एक शॉर्टकट है एफ सेवन। एफ सेवन जैसे ही आप प्रेस करेंगे लेयर मेन्यू दिख जाएगा। एफ सेवन अगेन आप प्रेस करेंगे लेयर मेन्यू हट जाएगा। तो जब जब भी आपको लेयर मेन्यू एक्टिव करना है, एक्टिव और डीएक्टिवेट का जो शॉर्टकट है वो है एफ सेवन, फाइन, ठीक है। तो अब मान लीजिए ये बैकग्राउंड मेरा एक मान लीजिए हो गया लेयर का। अब मैंने क्या किया, ये जो रेक्टेंगल है कुछ इस तरीके से रख दिया अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है। और कुछ मैंने क्या किया, इक्लिप्स बनाए। मान लीजिए मैं ऐसे ही जनरली बना रहा हूँ, मुझे ऐसे ही रख, ठीक है। तो ये मैंने इस तरीके से बना दिया। अब आप नोटिस करेंगे राइट हैंड साइड में अगर आप देखें तो मेरे पास कई सारे एलिमेंट्स आ गए। अब मेरे लिए कई बार कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, अभी ठीक है छोटी पीएचडी है तो चल जाएगा, लेकिन जब आप बड़ी पीएचडी बनाएंगे, वेबसाइट के डिज़ाइन बनाएंगे, उसके अलावा भी कई सारी और चीज़ें आएंगी, तो आपको ये सब ढूंढने में या फिर सेटल करने में दिक्कतें आएंगी। साथ ही वेबसाइट के डिज़ाइन बनाते हैं तो डेवलपर के लिए भी बनाते हैं, एंड्रॉयड एप्लीकेशन के डिज़ाइन बनाते हैं तो वो भी डेवलपर के लिए बनाते हैं। मान लिया बैनर और ब्रोशर के लिए किसी के लिए नहीं, सिर्फ आप एक इमेज एक्सट्रैक्ट कर लेते हो चल जाता है। लेकिन वो जो वेबसाइट और एंड्रॉयड एप्लीकेशन के डिज़ाइन बनाते हैं वो ऑब्वियसली एक डेवलपर के लिए होता है, तो उसको भी कंफ्यूजन ना हो, प्लस इन द फ्यूचर हमें भी कंफ्यूजन ना हो, हम क्या करते हैं प्रोफेशनली काम करते हैं। तो उसके लिए क्या करते हैं, ये जितने भी इक्लिप्स बनते हैं इन सबको एक कंबाइंड हम एक ग्रुप में बना देते हैं। उसका शॉर्टकट है, जब आप इनको सेलेक्ट करते हैं सारे को, आप कंट्रोल के साथ एक एक करके सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप शिफ्ट के साथ एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं। ये जो नॉर्मल कंप्यूटर बेसिक में हम करते रहे वैसा ही पैटर्न है, अलग से कुछ नहीं है। अब मैंने क्या किया, इनको सेलेक्ट करके इन सारी लेयर्स को कंट्रोल जी किया, तो ये अपने आप में एक क्या हो गया, ग्रुप बन गया। सिमिलरली इन रेक्टेंगल्स का मैंने क्या किया, सेलेक्ट किया और कंट्रोल जी किया, तो ये अपने आप में एक इंडिविजुअल ग्रुप बन गया। इन द नॉर्मल लैंग्वेज कहें कि इन सारी लेयर्स को, इंडिविजुअल एंटिटीज को हमने एक फोल्डर में रख दिया, ताकि इन द फ्यूचर हमें पता है कि अच्छा ये ग्रुप टू किससे रिलेटेड है, ये ग्रुप वन किससे रिलेटेड है। आप रीनेम करना चाहें तो आप रीनेम कर सकते हैं। जैसे ग्रुप टू को मैंने जो वर्डिंग है ग्रुप टू लिखा हुआ था उस पर डबल क्लिक किया और लिख दिया यहाँ पे रेक्टेंगल, रेक्टेंगल, ठीक है। सेम ग्रुप वन लिखा हुआ, ये ग्रुप बनाया था, इसको अगर हम बात करें तो इसको हम बात कर लेंगे इक्लिप्स या फिर सर्कल तो है नहीं, वैसे इक्लिप्स बना देते हैं। तो रीनेम भी कर सकते हैं। सेम ग्रुप के अलावा आप हर एक लेयर को भी रीनेम कर सकते हो, तो कोई दिक्कत नहीं है। बस उस टेक्स्ट के ऊपर, उसके नेम के ऊपर जाकर डबल क्लिक करना है और टाइप कर देना है, दैट्स ऑल। तो हमने ग्रुप बना दिया। तो फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने लिया था कि अपनी जो कंप्यूटर के अंदर जो फाइल पड़ी रहती है उनको हम लेयर्स के नाम से रिप्रेजेंट किया था, और वो फाइल जिस फोल्डर के अंदर पड़ी रहती है वो एक तरह से हो गया ग्रुप। तो यहाँ पे भी सेम चीज़ है, individual entity, individual identity, individual element यहाँ पे लेयर्स के नाम से जाना जाता है, और इनको जब हम बंच करते हैं या फिर कंबाइन करते हैं और एक अलग फोल्डर टाइप में रखते हैं तो वो ग्रुप्स के नाम से जाना जाता है। और ग्रुप का शॉर्टकट है कंट्रोल जी, और लेयर्स को हाइड और अनहाइड करने का शॉर्टकट है, लेयर्स मेन्यू को हाइड और अनहाइड करने का शॉर्टकट है एफ सेवन, ठीक है। उसके अलावा आप जितने भी यहाँ पे लेयर्स देख रहे हैं, यहाँ पे देखिए सबके आगे एक आई आँख का बटन लगा हुआ है। अगर मैं इसको एक्टिव करता हूँ तो लेफ्ट हैंड साइड में ये दिख रहा है, अगर मैं पूरे ग्रुप को हटाना चाहता हूँ तो वो भी आप कर सकता हूँ। यानी इस आँख की वजह से मैं इसको हाइड भी कर सकता हूँ और शो भी कर सकता हूँ, रहेगा इसी के अंदर बट हाइड और शो मैं कर सकता हूँ। तो हमने लेयर्स की बात कर ली, हमने ग्रुप्स की बात कर ली, हमने टूल्स की बात कर ली। इंडिविजुअल हम बात करेंगे क्योंकि मूवमेंट, शेप बनाने के लिए, एरिया सेलेक्ट करने के लिए हमें हर एक टूल की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। इवन कलर देने के लिए भी हमें एक टूल की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो हम ये सारे की सारी चीज़ें जो करेंगे लेटर ऑन इंडिविजुअली डिस्कस करेंगे, बट हाँ इनकी रिक्वायरमेंट हमें पड़ेगी। उसके अलावा हमने वर्क स्पेस की बात कर ली, उसके अलावा हमने कैनवास साइज की बात कर ली, उसके अलावा हमने ये बात कर ली रास्टर बेस्ड सॉफ्टवेयर है, पिक्सलेट होने के चांसेस रहते हैं। उसके अलावा हम जो कंट्रोल एन करके आते उसमें जो डेटा होता है या जो विथ हाइट का जो पोर्शन है वो भी हमने बात कर ली। तो ये सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब इसमें जो हमने कंट्रोल एन किया था, ठीक है, उसकी एक चीज़ हमने मिस कर थी उस समय, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि आप एक साथ हो जाए तो कंफ्यूजन बढ़ जाए, बट अभी उसको दोबारा से हम ले लेते हैं, ठीक है। तो अभी आप देखेंगे जब ये लेआउट ओपन हुआ तो मेरे पास ये देखिए कुछ ऑलरेडी प्रीसेट है, प्रीसेट यानी ऑलरेडी प्री डिफाइंड कुछ साइजेस हैं जो यहाँ पे अवेलेबल है। अब ये क्या चीज़ें बात करते हैं, इन केस कल को आप फोटो की पीएचडी बना रहे हैं तो आप क्या करेंगे, फोटो पे जाएंगे तो आपको कई सारे ऑलरेडी डिजाइन मिलेंगी या फिर साइजेस मिलेगी, डिजाइन नहीं सॉरी साइजेस मिलेगी जो आप क्लिक करेंगे। जैसे मैं यहाँ पे देखिए अभी क्या लिखा हुआ सेवन बाई फाइव, मैंने किया लैंडस्केप तो देखिए अपने आप थ्री बाई टू इंचेस में ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो गया। लैंडस्केप तो देखिए सिक्स बाई फोर में ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो गया। रेजोल्यूशन से लेके कोई चीज़ मैंने कुछ नहीं छेड़ी है, ठीक है। लैंडस्केप किया तो देखिए ऑटोमेटिकली हो गया। यानी कहने का मतलब ये है कि कल को आप photoshop के अंदर फोटो एडिटिंग करते हैं तो यहाँ पे ऑलरेडी कुछ साइजेस अवेलेबल हैं जो कि आप यूज कर सकते हैं और उनका रिफ्लेक्शन जैसे इनके ऊपर क्लिक करेंगे तो राइट हैंड साइड में ऑटोमेटिकली आपको दिख जाएगा। तो आपको ढूंढने की जरूरत नहीं है कि इस फोटो की क्या साइज हो सकती है, उसकी क्या साइज हो सकती है। जैसे ज़्यादातर केसेस में क्या आता है कि जब आप मोबाइल एप्लीकेशन के डिज़ाइन बनाते हैं तो आपको कई बार पिक्सल में उनकी साइज नहीं मिलती, आपको रेजोल्यूशन मिल जाता है, बाकी सब मिल जाता है, लेकिन पिक्सल में उस स्क्रीन की क्या साइज हो सकती है आपको नहीं आइडिया। तो आप क्या करते हो, आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, फाइन। तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको आईफोन एक्स की साइज मिल जाएगी, आईफोन 8 7 6 प्लस की साइज मिल जाएगी, आईफोन 8 7 6 की साइज मिल जाएगी। यानी जितने भी मोबाइल हैं उनके जो रेजोल्यूशन है या फिर साइजेस है, रेजोल्यूशन नहीं कहेंगे, जो साइजेस है पिक्सल के अंदर वो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे आईफोन पे क्लिक किया तो आप देखेंगे इस बार विड्थ हाइट आ गई, साथ में नोटिस करिए रेजोल्यूशन भी देखिए 72 हो गया। यानी कि photoshop खुद रिकमेंड करता है कि आप जब मोबाइल एप्लीकेशन की डिज़ाइन बनाने जा रहे हैं तब आप रेजोल्यूशन 72 रखिए। तो कई बार आप कंफ्यूज ना हो जाएं या कोई और चीज़ ना हो जाए, तो क्लियर सी बात है, आप यहाँ पे ऑटोमेटिकली प्रीसेट यूज़ कर सकते हैं जिसमें मोबाइल से रिलेटेड आपको पहले से साइजेस मिल जाती है। कल को हम वेबसाइट डिज़ाइन की भी बात करेंगे तब भी आपके पास कई सारे स्टैंडर्ड साइज आपको अवेलेबल हो जाएगी। फिल्म और वीडियो की बात होती है तब भी मिल जाएगी, आर्ट एंड इलस्ट्रेटर की भी बात होती है तब भी मिल जाएगी। प्रिंटिंग के केस में जैसे लेटर है, लीगल लेटर है, ए फोर साइज है, ए सिक्स साइज है, कई बार ए फोर साइज कंफ्यूज हो जाते हैं कि ए फोर साइज की एक्चुअल साइज क्या है, ठीक है। हम नेट पे देखते हैं, हालांकि ज़्यादातर सिमिलर मिलती है, एक दो अलग मिल जाती है, अब दोनों में से सही कौन सी है पता नहीं। तो यहाँ पे ऑलरेडी photoshop ने प्रीसेट दे रखे हैं कि आप इन साइज को यूज़ करो और अपनी डिज़ाइन बनाओ। तो क्यों हम अननेसेसरी अपना काम या फिर ढूंढने में टाइम लगाए जब हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल है। तो ऐसे कई सारे प्रीसेट आपके पास अवेलेबल है, आप इजीली उनको यूज़ कर सकते हैं। बाई चांस अगर आपको, जैसे हम जनरली बैनर बनाते हैं तो हमने एक साइज ले ली 500 बाई 500, अब लगातार हम, हम अपने काम में वो बार बार यूज़ करते रहते हैं, तो आपको अपना अगर प्रीसेट सेव करना है तो उसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, आपने विड्थ हाइट रेजोल्यूशन जो चीज़ चाहिए वो पहले से सेट कर ली। फिर आप क्या करेंगे, यहाँ पे उसका नाम देंगे फॉर एग्जांपल बैनर या जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, और यहाँ पे इस सेव पे क्लिक करेंगे। ये क्रिएट पे नहीं, ये जो सेव दिख रहा है ना ये वाला, इस पे क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप सेव करेंगे यहाँ पे सेव्ड में आपका प्रीसेट आ जाएगा। तो बहुत ईजी है, ज़्यादा टफ नहीं है। photoshop अपने आप में इतना बड़ा सॉफ्टवेयर है कि आप इसके वीडियो बनाते जाएं बनाते जाएं कभी ख़त्म नहीं होना। लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग सॉफ्टवेयर है, बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है जो इन केस आपको ग्राफिक डिजाइनिंग में एक अलग लेवल दे देगा। तो photoshop में जो बेसिक बिगिनर के लेवल पे हमें जो इंट्रोडक्शन आना चाहिए था इस पूरी सीरीज को स्टार्ट करने से पहले, वो आज हमने डिस्कस किया है। पिछले वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन लिया था, साथ में इसके छोटे मोटे की पॉइंट्स लिए थे, लेकिन इस वीडियो में इंट्रोडक्शन में हमने पूरा Practical लिया था ताकि आपको आइडिया लगे कि हम क्या बात करने आए। इसके बाद हम शेप टूल से स्टार्ट करेंगे और देन धीरे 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 सारे शेप्स की बात करेंगे, ताकि सॉरी सारे टूल्स की बात करेंगे एंड असाइनमेंट्स की बात करेंगे, हर एक टूल का एक इंडिविजुअल टास्क की बात करेंगे, ताकि आपको आइडिया लगे कि किस तरीके से हम photoshop के अंदर डिज़ाइन बना सकते हैं। तो ओवरऑल ये photoshop का एक सीक्वेंस रहेगा। लेकिन इस वीडियो को एंड करने से पहले एक छोटा सा टॉपिक या कॉन्सेप्ट जो इस पूरी सीरीज के अंदर आप फॉलो अप करने वाले हैं उसके बारे में बात करेंगे। इस पूरी सीरीज के अंदर हम तीन मेजर एलिमेंट्स पे ध्यान देंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे अलाइनमेंट की, फिर हम बात करेंगे कलर कॉम्बिनेशन की और फिर हम बात करेंगे क्रिएटिविटी की। अब जो भी photoshop में बिगिनिंग पे आता है वो यही सोचता है कि photoshop में क्रिएटिविटी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नहीं, पहले आपको अपने अलाइनमेंट पे ध्यान रखना पड़ेगा। कई बार हम बहुत अच्छी डिजाइन बना देते हैं लेकिन वो जो डिजाइन का आउटपुट है वो इतना डिस्टर्ब होता है कि आपकी क्रिएटिविटी कहीं नहीं दिखती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे प्रोफेशनल अलाइनमेंट तरीके से जो पीएचडी बनती है उसकी बात करेंगे। तो हमारा जो आउटपुट है कई बार सिंपल डिजाइन होने के बावजूद भी इतना प्यारा लगता है कि कोई और उसको ये नहीं कह सकता है गंदा लग रहा है। तो हमें सिंप्लिसिटी के साथ भी काम करना पड़ सकता है, हमें क्रिएटिविटी के साथ भी काम करना पड़ सकता है, लेकिन उन सारे केसेस में हमें अलाइनमेंट पे ध्यान देना बेहद जरूरी है। फिर आएंगे कलर कॉम्बिनेशन के साथ में। कलर कॉम्बिनेशन में सिंपल सा लॉजिक है कि अगर आपने बैकग्राउंड डार्क किया और उसके ऊपर का जो एलिमेंट है या लेयर है वो भी आपने डार्क कर दिया तो ऑब्वियसली वो दिखेगा ही नहीं। जैसे फॉर एग्ज मतलब दिखेगा लेकिन वो नहीं मजा आएगा जो आना चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे क्या किया, एक ब्लैक कलर बैकग्राउंड में सेट कर दिया, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसके ऊपर एक टेक्स्ट लिख रहा हूँ। ये मैंने टेक्स्ट लिखा, आ, ऐसे ही डमी सा कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है, टेक्स्ट टूल, ये सारी बात आएगी डिटेल में, आप बेफिक्र हो जाइए, ठीक है। फिलहाल मैं इसकी थोड़ी साइज बढ़ा देता हूँ। तो अभी देखिए ये कलर दिख रहा है, लेकिन अगर मैं ये कलर को थोड़ा डार्क कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से, तो आपको कुछ विजिबल ही नहीं हुआ। आप नोटिस करिए लिखा हुआ है, लेकिन क्योंकि पीछे बैकग्राउंड में डार्क है, आगे आपने टेक्स्ट का कलर डार्क कर रखा है, या फिर पीछे लाइट है, आगे आपने लेयर का जो उसके ऊपर लेयर है वो आपने लाइट कर रखी है, तो ऑब्वियसली आपका जो आउटपुट है वो कहीं प्रॉपरली दिखेगा नहीं। तो कलर कॉम्बिनेशन कई बार मैटर करता है, कई बार कॉन्ट्रास्ट कलर लेने पड़ते हैं, कई बार अपने अकॉर्डिंग कलर लेने पड़ते हैं। तो ये सारा सेकंड कॉन्सेप्ट पे हम ध्यान देंगे। पहले अलाइनमेंट पे फोकस करेंगे, देन कलर कॉम्बिनेशन पे फोकस करेंगे, एंड थर्ड बात करेंगे फाइनली क्रिएटिविटी पे, क्योंकि ऑब्वियसली क्रिएटिविटी नहीं होगी तो मजा नहीं आएगा। तो इस पूरी सीरीज में photoshop में हम अच्छे खासा डिस्कशन करने जाएंगे, लेकिन इन तीन कॉन्सेप्ट को कभी नहीं भूलेंगे, हमेशा ध्यान रखेंगे। फाइन। उसके अलावा एक छोटी चीज और आएगी, ये जो लेयर दिख रही है आपको, फाइन, जैसे एक बार मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ और फिलहाल इसका कलर मैं वाइट कर देता हूँ, ठीक है। एक और मैं लिख देता हूँ और इसमें लिख देता हूँ मैं टू, सॉरी इसको नहीं लेते हैं, हम एक शेप ही ले लेते हैं, बेस्ट रहेगा। एक शेप ये लिया मैंने जिसका कलर मैं वाइट कर देता हूँ, और एक और शेप लिया जिसका कलर मैं रेड कर देता हूँ, ठीक है। हालांकि डिटेल में और आएंगे, आप बेफिक्र रहिए, अभी इंट्रोडक्शन ले रहे हैं। अब ये दो लेयर है, तो आप देखेंगे रेड जो लेयर थी वो वाइट के ऊपर थी, तो इसलिए ये इस तरीके से इसको ओवरलैप कर रही है, ठीक है। लेकिन अगर आपको वाइट ऊपर रखनी है तो कुछ नहीं करना है, आप यहाँ पे लेयर को सेलेक्ट करिए, लेफ्ट क्लिक के साथ उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया, यानी उसको ऊपर ड्रॉप कर दिया, तो आप देखिए वाइट ऊपर आ गया। तो लेयर का जो यहाँ सीक्वेंस दिया उसके अकॉर्डिंग ये आगे पीछे रहेंगी, तो वो आपको ध्यान रखना है। शॉर्टकट की बात करें तो अगर मैं कंट्रोल और बिग ब्रैकेट प्रेस कर रहा हूँ, ठीक है, तो जो सेलेक्टेड लेयर है वो नीचे big bracket open bracket press कर रहा हूँ तो सेलेक्टेड लेयर नीचे की तरफ मूव करेगी, और अगर मैं control big bracket close big bracket पे प्रेस करता हूँ साथ में, तो लेयर ऊपर मूवमेंट करेगी। तो शॉर्टकट के साथ भी माउस के साथ भी आप इनकी पोजिशनिंग अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। सो, ये ओवरऑल पूरी photoshop की सीरीज के अंदर जो छोटी छोटी चीज़ें आएंगी वो उसका इंट्रोडक्शन प्लस आपकी अवेयरनेस से, मतलब photoshop की सीरीज स्टार्ट करने से पहले जो अवेयरनेस होनी चाहिए उससे रिलेटेड टॉपिक हमने इस वीडियो में डिस्कस किए। तो एक जनरल इंट्रोडक्शन टॉपिक था, इंडिविजुअली डिटेल में टॉपिक और आएंगे। नेक्स्ट वीडियो शेप टूल का रहेगा, तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, ठीक है। सो आई होप आपको photoshop का ये वीडियो पसंद आया होगा, आपको किसी तरह का कोई डाउट नहीं रहा होगा। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, कोई आ, कमेंट करना है, कोई तरह का डिस्कशन करना है, तो आप नीचे कमेंट करिए, हम उस पर रेस्पॉन्स जरूर करेंगे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल बटन को दबाना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे इतने इंटरेस्टिंग टॉपिक वीडियो आने वाले हैं, अगर उसकी एक्सक्लूसिव नोटिफिकेशन आपको चाहिए तो वो दबाना बहुत ज़रूरी है। तो प्लीज़ आप उसको ज़रूर प्रेस करिएगा। Thank you so much, keep enjoying.